तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू क्वेश्चन पर हम आ गए हैं। इसमें भी हमारे पास फंक्शन एक्स में गिवन है। तो सबसे पहले फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे। तो जब फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे इससे हमारे पास आ जाएगा माइनस टू एक्स की power minus one by three. इसको हम क्या कर देंगे, इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देंगे। अब क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करेंगे तो इस इक्वेशन को हम लोग ज़ीरो के इक्वल कर देंगे और हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट आ जाएगा एक्स इक्वल टू ज़ीरो। और ये हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट है क्यों? क्योंकि ये डोमेन के अंदर मौजूद है, माइनस वन से वन तक, तो बीच में ज़ीरो भी आता है, तो ये हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट हो गया। अब जो डोमेन की वैल्यूज़ हैं उनको हम लोग चेक करेंगे। तो सबसे पहले फंक्शन में क्या पुट करेंगे, माइनस वन पुट करते हैं। जब फंक्शन में अच्छा एक्स है, मैं बार बार एफ लिख रही हूँ, एच है, यहाँ पर क्या होगा, माइनस थ्री, एक्स में हम लोग वन पुट कर देंगे, माइनस वन और टू बाई थ्री। तो जब हम लोग माइनस वन पुट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस थ्री आ जाएगी। अब क्या होगा, आ, हम लोग फंक्शन में वन पुट करेंगे। तो जब वन पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन पुट थ्री, वन पे पावर टू बाई थ्री, इससे हमारे पास वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री। अब क्या होगा, दोनों से minus three minus three value आ रही है, क्रिटिकल पॉइंट भी तो पुट करना है, तो अब हम लोग ज़ीरो पुट करेंगे। तो minus three zero two by three, तो जब हम लोग ज़ीरो पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगी, ज़ीरो वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्रिटिकल पॉइंट के बारे में लिखेंगे जो कि हमारे पास है एक्स इक्वल टू ज़ीरो। अब एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट मैक्सिमम की बात करते हैं। एब्सोल्यूट मैक्सिमम हमारे पास क्या है, zero at x equal to zero, ये सबसे बड़ी वैल्यू है तो हम लोग इसको मैक्सिमम बोल देंगे। अब एब्सोल्यूट मिनिमम की बात करते हैं तो एब्सोल्यूट मिनिमम हमारे पास क्या है, वो है हमारे पास माइनस थ्री, जो कि हमारे पास है at x equal to minus one and x equal to one. तो दोनों पे माइनस थ्री माइनस थ्री आ रहा है तो हम लोग दोनों की बात करेंगे कि माइनस थ्री है और किस पे, माइनस वन पर भी और माइनस, माइनस वन पर भी और वन पर भी, ठीक है। तो हम लोग ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पर आ गए हैं। ये हमारे पास थोड़ा सा क्रिटिकल क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमारे पास स्क्वायर रूट आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, लेकिन आसानी से सॉल्व कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग फंक्शन का फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे। जब फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे तो उससे हमारे पास क्या आ जाएगा, one by two four minus x square minus one by two power हो जाएगी और इसका डेरिवेटिव दोबारा इस फंक्शन का तो टू एक्स आ जाएगा। इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस एक्स और ये वाला नीचे चला जाएगा, पावर नेगेटिव में है तो फोर एक्स और ये स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव आ गया, इक्वेशन नंबर वन। अब जब हम लोग इसको ज़ीरो के इक्वल करेंगे तो हमारे पास दो वैल्यूज आएंगी, ठीक है, क्योंकि हमारे पास क्या है, स्क्वायर है। जब भी हमारे पास एक्स एक्स पे जितनी पावर होती है हमारे पास उतने ही हमारे पास क्या आते हैं, उतने ही हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट आते हैं। एक्स स्क्वायर है तो दो क्रिटिकल पॉइंट आएंगे, एक्स क्यूब है तो तीन क्रिटिकल पॉइंट आएंगे, इसी तरह एक्स फोर के चार क्रिटिकल पॉइंट्स आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, अच्छा आप कहेंगे कि एक्स की पावर, अ, क्या थी माइनस टू बाई थ्री, तो इस तरह की पावर पे फिर अपनी मर्जी है, ठीक है ना। हम्म, फिर देखेंगे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारे पास कितने क्रिटिकल पॉइंट्स आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर हमारे पास आ जाएंगे, इसको ज़ीरो के इक्वल कर देंगे और हमारे पास दो क्रिटिकल पॉइंट बनेंगे, एक बनेगा x equal to minus two और एक बनेगा एक्स इक्वल टू ज़ीरो। लेकिन हम अगर डोमेन को देखें तो माइनस टू से लेकर हमारे पास क्या है, माइनस टू से लेकर हमारे पास है टू। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जो क्रिटिकल पॉइंट हमारे पास, अ, वो बन रहा है, टू बन रहा है, हम्म, ये पॉजिटिव टू है। तो जब ये पॉजिटिव टू है तो यहाँ पर हम देखें माइनस टू और माइनस, अ, माइनस टू से लेकर वन तक है हमारे पास जो डोमेन है। तो ये जो टू है ये हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट नहीं होगा, नो क्रिटिकल पॉइंट, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, डोमेन में नहीं है। और ये जो ज़ीरो है इसको हम लोग क्रिटिकल पॉइंट बोल देंगे क्योंकि ये हमारे पास डोमेन में मौजूद है। अब क्या होगा, अब हम लोग फंक्शन में पुट करते हैं। सबसे पहले माइनस टू को फंक्शन में पुट करते हैं, फंक्शन हमारे पास जी में गिवन है। जब हम लोग माइनस टू पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर फोर और माइनस टू होल स्क्वायर, इससे हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो। और नेक्स्ट जब हम लोग दूसरी वैल्यू पुट करेंगे जो कि है वन, जब वन पुट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फोर माइनस वन पे होल स्क्वायर, तो इधर से हमारे पास अंडर रूट थ्री आ जाएगा। अब जो क्रिटिकल वैल्यू है यानी ज़ीरो, वो हम लोग पुट करेंगे तो four minus zero whole square, इस पे हमारे पास क्या आ जाएगा, इससे हमारे पास टू आ जाएगा। तो ये टू हो गया क्योंकि फोर का जो, अ, इस पे क्या हो जाएगा, फोर पे अंडर रूट है तो इससे हमारे पास टू आ जाएगा। इधर हमारे पास तीन वैल्यूज़ निकल आई। अब हम लोग इसमें एब्सोल्यूट मैक्सिमम और मिनिमम फाइंड करेंगे। तो जब यहाँ पर देखें तो इसमें जो एब्सोल्यूट हमारे पास मैक्सिमम है वो हमारे पास क्या है, वो हमारे पास है, अ, एब्सोल्यूट मैक्सिमम इज़ टू, ये हमारे पास क्या हो गया, मैक्सिमम हो गया। अब इसमें अगर हम लोग मिनिमम की बात करें तो मिनिमम हमारे पास क्या है, ज़ीरो, तो हम लोग इसको मिनिमम बोल देंगे, मिनिमम, ठीक है। और इसमें क्रिटिकल पॉइंट ज़ीरो है, टू को नहीं लिखेंगे, सही है। तो यहाँ पर बस अब मेरे पास जगह नहीं है तो मैं स्टेटमेंट नहीं लिखूंगी, स्टेटमेंट आप पीछे वाली स्टेटमेंट्स को देखकर लिख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ गए हैं, ये हमारे पास है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। इसकी सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो फंक्शन है उसका हम लोग फर्स्ट डेरिवेटिव ले लेंगे। तो जब हम लोग इसका फर्स्ट डेरिवेटिव लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, minus one by two, and इसको जब हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, हम्म, यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यूज चेंज हो जाएगी फाइव और माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस वन बाई टू हो जाएगा, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, इधर माइनस टू एक्स आ जाएगा। जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक्स डिवाइडेड बाय, ये नीचे चला जाएगा और फाइव माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हमारे पास क्या है, फर्स्ट डेरिवेटिव है। अब क्या करेंगे, क्रिटिकल पॉइंट यूज़ करेंगे, तो क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करेंगे।
तो फाइव माइनस एक्स स्क्वायर से हमारे पास दो क्रिटिकल पॉइंट आएंगे जो हम लोग इसको ज़ीरो के, एक तो हमारे पास ज़ीरो आएगा, ठीक है, ये तो हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट हो गया। एक आएगा माइनस अंडर रूट फाइव, ये हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास यहाँ पर लिखते हैं since x five is not in the domain, ठीक है, तो ये हमने इसका रीज़न लिख दिया। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो अंडर रूट फाइव है वो हमारे पास डोमेन में नहीं है, तो हम लोग इसको क्रिटिकल पॉइंट नहीं बोलेंगे। अब क्या होगा, अब हम लोग वैल्यूज़ पुट करेंगे। अच्छा, मैंने यहाँ के जो इंटरवल्स हैं वो मैं लिखना भूल गई। जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है इसके इंटरवल्स हैं minus five under root and zero, सही है। तो हमारे पास ये हो गए। अब क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें माइनस फाइव पुट करेंगे। तो जब इसमें हम लोग माइनस फाइव पुट करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं वो हमारे पास ज़ीरो आ जाएगी, ठीक है। फिर क्या है, ज़ीरो है तो हम लोग ज़ीरो पुट कर देंगे फंक्शन में। जब ज़ीरो पुट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस अंडर रूट फाइव, और जो क्रिटिकल पॉइंट है वो भी ज़ीरो है। तो अब हम लोग इसके लिए स्टेटमेंट लिख देते हैं। सबसे पहले है क्रिटिकल पॉइंट जो कि हमारे पास है एक्स इक्वल टू ज़ीरो। फिर एब्सोल्यूट मैक्सिमम की बात करते हैं। एब्सोल्यूट मैक्सिमम हमारे पास क्या है, ज़ीरो है at x equal to minus square root five. फिर एब्सोल्यूट मिनिमम की बात करते हैं। एब्सोल्यूट मिनिमम जो कि है हमारे पास minus under root five at x equal to zero. तो ये हो गई इसकी स्टेटमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लें तो इसमें हमारे पास क्या है, इसमें हमारे पास साइन गिवन है, ये बीच में थीटा है। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। हमें पता है कि जो साइन है इसका डेरिवेटिव हमारे पास क्या आता है, इसका डेरिवेटिव हमारे पास कॉस थीटा आता है। अब अगर हम लोग कॉस थीटा को ज़ीरो के इक्वल कर लें तो हमारे पास क्या वैल्यूज़ आएंगी, एक तो हमारे पास एक्स की वैल्यू आएगी पाई बाई टू और एक आएगी माइनस पाई बाई टू। तो इसमें हमारे पास जो क्रिटिकल पॉइंट है वो होगा पाई बाई टू, ठीक है। और ये जो माइनस पाई बाई टू है ये हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट नहीं होगा, not a critical point since minus pi by two is not in domain, ठीक है। तो ये हो गया रीज़न। तो हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट क्या है, पाई बाई टू। अब हम लोग फंक्शन में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले माइनस पाई बाई टू लिखते हैं और जब माइनस पाई बाई टू हम लोग फंक्शन में लगाएंगे साइन पाई बाई टू तो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, पाई बाई टू लगाएंगे और हमारे पास क्या आ जाएगा, पाई बाई टू हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट है तो क्रिटिकल पॉइंट लगाएंगे और साइन पाई बाई टू से हमें मिलेगा वन। अब हम लोग क्या करेंगे, फाइव पाई बाई सिक्स लगाएंगे, तो फाइव पाई बाई सिक्स लगाएंगे तो जब साइन में हम फाइव पाई बाई सिक्स पुट करेंगे तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी, वन बाई टू। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, स्टेटमेंट सीखेंगे। क्रिटिकल पॉइंट हमारे पास क्या है, x equal to pi by two. Absolute maximum क्या है, एब्सोल्यूट मैक्सिमम है हमारे पास one at x equal to pi by two. जो क्रिटिकल पॉइंट है उस पर हमारे पास एब्सोल्यूट वैल्यू आ रही है। अब हम लोग एब्सोल्यूट मिनिमम की बात करें, मिनिमम तो वो है हमारे पास minus one minus one at x equal to minus pi by two. ये हमारे पास हो गई एब्सोल्यूट मैक्सिमम, एब्सोल्यूट मिनिमम और क्रिटिकल पॉइंट।